नमस्ते, मैं DR.SHARADA, director LBR Dental Implant and Facial Aesthetic Center, Hyderabad. हमारे ब्रांचेस Hyderabad के माधापुर और साइदाबाद कॉलोनी में है। आज मैं अकल दांत के बारे में बात करने वाली हूँ। ठीक है, ये अकल दांत कौन से एज में आते, कहाँ पे आते और उसकी वजह से क्या-क्या प्रॉब्लम्स हो सकते, ठीक है, इसके बारे में डिस्कस करेंगे। ये अकल दांत जो है 18 से पच्चीस छब्बीस ये एज के, ये एज में आता, ठीक है। और ये चार आते, ठीक है, ऊपर ये कोने में दो और नीचे के कोने में दो आते, ठीक है। और कुछ लोगों में ये आते भी नहीं है और नहीं आए बोल के फिक्र करने की, फिक्र करने की कोई ज़रूरत भी नहीं है, क्योंकि इसका अकल से कुछ ताल्लुक नहीं, ताल्लुकात नहीं है। अ, ये अकल दांत एक्चुअली आते वक्त क्यों प्रॉब्लम क्रिएट करते उसके बारे में बात करेंगे। जनरली जब दांत नॉर्मल जो बाकी दांत आते तब तो कुछ प्रॉब्लम क्रिएट नहीं करते, लेकिन अकल दांत आते वक्त क्या है थोड़ा प्रॉब्लम क्रिएट होता, क्योंकि क्या है हाँ, अपने फूड हैबिट्स जो खाने के हैबिट्स जो है पहले से अभी थोड़े चेंज हो रहे। पहले क्या है हेल्दी फूड खाते थे, नेचुरल फूड खाते थे, लेकिन अभी क्या है बर्गर्स ये जंक फूड ज़्यादा हो गया। तो दिन ब दिन क्या हो रहा, अपना जबड़ा ये जॉ जो है उसका साइज कम होता जा रहा, ठीक है। तो फाइनली जो लास्ट परमानेंट teeth, ये अकल दांत जो है लास्ट परमानेंट teeth है मुंह में आने के, ठीक है। लास्ट परमानेंट teeth जब आने का टाइम रहता ना तो उसके लिए जगह नहीं बच रहा, इसीलिए वो कभी-कभी सीधा ऐसा सीधा नहीं ऐसा टेढ़ा नहीं तो हड्डी के अंदर ही अटक जा रहा, ठीक है। तो इसीलिए अकल दांत आते वक्त ये थोड़े प्रॉब्लम्स फेस करना पड़ रहा। तो अकल दांत आते वक्त क्या-क्या प्रॉब्लम्स फेस करना पड़ता उसके बारे में बात करेंगे। फर्स्ट जो है पेन, ठीक है, आते वक्त थोड़ा पेन होता क्योंकि जगह ठीक तरह से नहीं रहने की वजह से थोड़ा तकलीफ होता, और मुंह खोलने में भी प्रॉब्लम होता क्योंकि मुंह खोलने और बंद करने के जो लिगामेंट्स रहते हैं ना वो जो है ये कोने में रहते, इधर तकलीफ रहने की वजह से क्या है मुंह खोलने का वो जो लिगामेंट्स में भी थोड़ा इन्फेक्शन आते हैं, मुंह, मुंह कंप्लीट खोलने नहीं आता और खाना अटकने के चांसेस भी रहते, ठीक है। तो दांत ऐसा रहता और मसूड़ा पूरा ऐसे ऑलमोस्ट कवरिंग रहता उसके ऊपर, तो ये मसूड़ा और दांत के बीच में खाना अटकने के चांसेस रहते, उसके वजह से मोस्ट कॉमनली अकल दांत में कीड़ा आता और gum प्रॉब्लम्स भी शुरू होते वहाँ से, ओके। और एक्सट्रीम केसेस में और ये ट्यूमर और सिस्ट आने के चांसेस भी रहते।
ठीक है, तो अकल दांत क्या-क्या एंगल में आता, कौन से एंगल में आता और उसके वजह से क्या-क्या प्रॉब्लम्स हो सकते, उसके बारे में अभी बात करेंगे। जगह ठीक रहने के वजह से अगर अकल दांत स्ट्रेट आ गया तो बेस्ट है, चबाने के लिए और एक एक्स्ट्रा दांत मिल जाता। लेकिन अगर स्ट्रेट आने के बाद भी क्या है, ये ब्रशिंग करते वक्त ब्रश के ब्रिसल्स पीछे तक नहीं जाते, यहाँ तक नहीं जाते, तो उसकी वजह से मोस्ट कॉमनली अकल दांत में कीड़ लग जाता। ऐसा कुछ कीड़ लग के इनिशियल स्टेज में है कीड़ बोल तो फिलिंग करा लीजिए, लेकिन उसमें वो नस तक गया, वो इन्फेक्ट हो गया, उसको रूट कैनल करने की ज़रूरत पड़ती बोले तो मेरे हिसाब से वो वेस्ट है, क्योंकि बहुत मुश्किल है रूट कैनल ट्रीटमेंट करके उसको कवर चढ़ाना। ठीक है, ऐसे कंडीशंस में निकाल लेना ही बेटर है। अगर किसी वजह से उसके सामने का दाढ़ निकलवाए और उसका उसको रिप्लेस करने के लिए, ठीक है, उसको रिप्लेस करने के लिए इसको इसका सपोर्ट लेना पड़ रहा बोल तो तब इसका रूट कैनल ट्रीटमेंट करा लेके इसका सपोर्ट ले लिए तो वो बेटर है। नेक्स्ट वन मोर थिंग क्या है, अभी सीधा नहीं, जगह ठीक नहीं रह नहीं रहा तो ऐसे टेढ़े आने के चांसेस रहते। कभी कभी ऐसा टेढ़ा आता, नहीं तो कंप्लीटली ऐसा भी आने के चांसेस रहते। अगर टेढ़ा आए तो प्रॉब्लम क्या होता, ये दांत, वो जो नॉर्मल दांत है ना, बाजू का दांत, उसके और इसके बीच में काना अटक के कीड़ लगने के चांसेस ज्यादा रहते। कीड़ अकल दांत को नहीं, ये बाजू दांत को भी लग के कर, इसको भी खराब करता। एक्चुअली क्या है, थर्टी टू teeth है अपने मुंह में, यहाँ सेंटर से काउंट करें तो यहाँ से एट, यहाँ से एट, ऐसा टोटल थर्टी टू रहते, एट एट, ठीक है, समझ में आया ना। तो ये जो मेन दाढ़ रहता, सिक्स्थ दाढ़ जो रहता ना, सिक्स्थ दांत, सेंटर से सिक्स्थ दांत, फर्स्ट दाढ़ जो रहता है वो मेन चबाने का काम करता। वो सिक्सटी परसेंट जो ग्राइंडिंग फोर्सेस है वो फर्स्ट मेन दाढ़ ले लेता, वो मेन काम करता। उसके पीछे जो सेवेंथ tooth है वो रिमेनिंग फोर्टी परसेंट काम कर लेता वो। तो ये अकल दांत जो है ऑलमोस्ट ये vestigeal है। vestigeal बोल तो उतना काम का नहीं रहता। अपने बॉडी में अपेंडिक्स में कुछ प्रॉब्लम आए तो क्या करते हैं, उसको निकाल देते। सेम ऐसा ही wisdom tooth, अगर ठीक है तो प्रॉब्लम नहीं है, लेकिन उसके वजह से कुछ प्रॉब्लम हो रहा बोल तो निकाल लीजिए। तो अभी क्या बात कर रहे थे हम, ऐसा टेढ़ा आ गया तो, टेढ़ा आ गया तो क्या क्या होता, ये टेढ़ा आ गया सो अकल दांत और उसके बाजू दांत के बीच में काना अटकने के चांसेस रहते। तो ये तो वेस्ट है, तो टेढ़ा है सो दांत को सीधा नहीं कर सकते और ये चबाने में भी यूजफुल नहीं रहता। ठीक है, ये दांत इसको बाजू दांत को खराब करने से पहले, ये जो मेन अच्छा ग्राइंडिंग दांत है ना, इसको खराब करने से पहले ये निकाल लीजिए। ठीक है, तो ये बच जाता।
एंड वन मोर थिंग क्या है, अ, अकल दांत एक बड़ा सर्जरी है, इसको निकाले तो ये महीने भर रेस्ट लेना पड़ता, ऐसे बात uh, ये सब गलत है, ठीक है। uh, थोड़ा नॉर्मल दांत से कंपेयर करें तो ये दांत को थोड़ा एक टू टू थ्री डेज से ज़्यादा मुश्किल होता, क्योंकि एक कॉर्नर में रहता ना, तो कॉर्नर में जब भी कुछ घाव ऐसा कुछ लगे तो उसको रेस्ट दिए तो जल्दी सूखता। अपन क्या है, बात करते वक्त या खाना तो खाना ही पड़ता ना, खाना खाते वक्त क्या है ये हिलता, इसीलिए इसको थोड़ा टाइम लगता सूखने के लिए, एक two to three days extra. इसके लिए आप बेड रेस्ट लेने की ज़रूरत नहीं है, आप अपना काम कर ले सकते हैं, लेकिन क्या है थोड़ा माइल्ड डिस्कम्फर्ट रहता है टू टू थ्री डेज, और ये मुंह खोलने में भी थोड़ा मुश्किल रहता। और इसके अलावा आप नॉर्मल दांत निकालने के बाद जो जो इंस्ट्रक्शंस फॉलो करते हैं ना, सेम इंस्ट्रक्शंस इसको भी फॉलो करें तो हो जाता है, ठीक है। आज अभी टेक्नोलॉजी इतना इम्प्रूव हुआ कि जितना हड्डी होना उतना ही निकाल के उसको ऊपर जो हड्डी रहता है ना अकल दांत के ऊपर, उतना थोड़ा ही निकाल के अकल दांत निकाल रहे हैं आजकल, तो इसीलिए ज़्यादा प्रॉब्लम नहीं हो रहा, ठीक है। आ, और दांत निकालने के बाद जो इंस्ट्रक्शंस फॉलो करना ना, उसके लिए उसका मैं और एक वीडियो बनाई, आप मैं उसका लिंक शेयर कर रही हूँ, अगर वो फॉलो करें तो आपको ज़्यादा कुछ प्रॉब्लम्स फेस करने की ज़रूरत नहीं पड़ती, ठीक है। अगर आपको ये इन्फॉर्मेशन पसंद आए तो please like, share and subscribe, and वो बेल आइकॉन भी दबाना नहीं भूलना। Thank you.